हेलो अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज हम बनाएंगे Shami kabab। मैं बना रही हूँ बीफ में, आप चाहें तो चिकन में भी बना सकते हैं। आइए चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। ये कुछ मैंने इसमें एक के जी मैंने ये गोश्त लिया है, बीफ का है, आप चिकन में बने लें। और ये चने की दाल है, इसको मैंने आधा घंटा पहले भिगोया है, डेढ़ पाव। ये दही है एक चम्मच, थोड़ा सा नींबू है, और ये लहसुन, अदरक, प्याज, साबुत मिर्चें दोनों किस्म की हैं, लौंग वाली वैसी, ज़ीरा है, और इसके अंदर तेज़पात के पत्ते हैं, तीन बादाम के फूल हैं, ये दालचीनी का है, लौंग, इलायची बड़ी वाली, काली मिर्चें, और ये साबुत धनिया है एक चम्मच भर के, थोड़ी सी हल्दी है, नमक है और लाल मिर्च है। आप और ये तीन अंडे हैं, इसमें से मैं सिर्फ एक बचाऊंगी, दो डालूंगी, एक ऊपर से इसमें कोटिंग करूँगी। ये हरा धनिया है, हरी मिर्चें हैं, और ये प्याज है, ये पुदीना है, ये आप अपने हिसाब से डालिएगा। और एक चम्मच भर के मैं इसमें कॉर्नफ्लोर ऐड करूँगी। ये चने की दाल और गोश्त और ये जितने मैंने आपको साबुत मसाले बताए हैं, अंडों को हटाकर इसको मैं इसमें सारे मसाले ऐड कर दूँगी गोश्त में, और पानी डाल दूँगी इसमें तीन गिलास, और चने की दाल जितना कि हमारी दाल भी गल जाए और हमारे Shami kabab के लिए मसाला भी अच्छी तरह उसमें पक जाएगा और पानी भी खुशक हो जाए, जल ना पाए इतना देखिएगा, और दाल भी हमारी गली भी हो, पानी भी खुशक हो। ये सब मैंने ऐड कर दिए हैं एक बर्तन में और उसको मैं उबलने रखूँगी। इसके साथ मैंने दाल भी भिगोई थी, आधा घंटा ज़रूर उसको दाल को भिगोइएगा, इससे ज़्यादा फिर अच्छे दाल पीसी भी मिलेगी आपको, इतनी सख्त नहीं होगी आपकी Shami kabab। अक्सर लोगों के कमेंट होते हैं कि हमारी Shami kabab बहुत सख्त होते हैं, तो वो दाल शायद नहीं भिगोते हैं, इस वजह से उनके शायद नरम नहीं होते हैं। और आप ये देखें, ये मेरी दाल गल चुकी थी, इतना मैंने पानी ऐड किया था कि मेरी दाल भी गल चुकी, पानी भी खुशक हो चुका है। इसका कलर देखें अभी भी कितना बेकरार, कितना अच्छा है, इसलिए मैंने हल्दी थोड़ी डाली थी, इसका कलर अच्छा आएगा क्योंकि हम गरम मसाले इसमें ऐड कर रहे हैं, कहीं उसमें कलौंच पे ना आ जाए ज़्यादा। और ये देखें Shami kabab मैंने मसाला पीस लिया है, आप चॉपर में भी पीस सकते हैं, मैंने सिलबट्टे पे पीसा है, और आप जैसे आपको इजी लगे आप वैसे करें। और ये मैंने इसमें दो अंडे ऐड कर दिए हैं, और तीसरा जो अंडा मैंने बचाया है वो मैं इसके ऊपर से करूँगी कोटिंग करके। आप चाहें तो ऐसी डायरेक्ट भी कर सकते हैं। आप, आप यकीन करें Shami kabab आपके बिल्कुल नहीं टूटेंगे, क्योंकि मैंने इसमें एक चम्मच कॉर्नफ्लोर भी डाला है और ये एक चम्मच भर के मैंने दही भी डाला है ड्राई। और ये मैंने प्याज, हरी मिर्चें, हरा धनिया, पुदीना जो सारा चॉप करके रखा हुआ था वो भी सारा इसमें मैंने ऐड कर दिया है। इसको मैं करूँगी अच्छी तरह मिक्स ताकि ये सब एक जान हो जाएं और हमारे Shami kabab अच्छे से बन जाएं। अब ये मैं आपको एक Shami kabab के बनाने का तरीक़ा बता रही हूँ, आप हाथ से भी बना सकते हैं, लेकिन क्या ही अच्छा हो कि हम एक ही शेप के एक ही जैसे हमारे Shami kabab बने, उन्नीस बीस हो ही जाता है हाथ से। आप ये देखें, इसमें शॉपर में मैंने ये बर्नी का मैंने ये कैप है इसे मैंने डाला है और इसमें मैंने Shami kabab लगाए हैं अच्छी तरह। इसको अच्छी तरह प्रेस करें हाथ से, फिर ये हमारे Shami kabab बिल्कुल एक से बनेंगे और बहुत परफेक्ट बनेंगे और हमें फील नहीं होगा कि छोटे बने या बड़े बने। ये मैंने फ्राई करना शुरू कर दिए हैं ऑयल या घी में।
आप ये देखें, मैंने अंडा लगा के करे हैं। आप भले अंडा नहीं भी लगाएंगे और जब भी आप कहीं चलेंगे और अच्छे बनेंगे आपके ये। बहुत टेस्टी बनते हैं, आप बना के देखिएगा। आप गोश्त के सब भी आप ले लें, जैसे चिकन का लें या मटन का लें, जैसे आपके ऊपर हो। ये देखें हमारे Shami kabab तैयार हैं। आप मुझे शेयर करें, बस लाइक करें, सब्सक्राइब करें। फिर देखें मैं आपको ऐसी ऐसी recipe दूंगी बीफ के हिसाब से, चिकन के हिसाब से, मटन के हिसाब से। शुक्रिया आपका।